नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ये Prestige induction cooker के बारे में। दोस्तों, इस Prestige induction cooker के मॉडल नंबर है P I C two zero point zero. इसके ये मॉडल नंबर है। आज हम इससे repair karenge. इस induction cooker में प्रॉब्लम ये है, जब हम इसे सप्लाई में लगाते हैं तो हमें इसमें E0 error शो होता है डिस्प्ले पे, और हमारा जो कोई भी बर्तन इस पे रखते हैं वो गर्म नहीं होता है। तो दोस्तों, इसमें ये प्रॉब्लम इस E0 की वजह से ही हमारे बर्तन कोई भी रखते हैं तो ये गर्म नहीं हो पाता है और अपना E0 error बिलिंग करता रहता है। तो दोस्तों, अगर आप इसको ठीक करना चाहते हैं घर पे तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपको पूरा ए टू जेड में बताऊंगा इस एरर को कैसे ठीक किया जाता है। तो आप वीडियो में बने रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हमें इंडक्शन को जो ऊपर का कवर है इसको खोल लेना है। खोलने के बाद में इसमें जो भी हमारे कनेक्टर लगे हैं और ये हमारी जो कॉइल देख पा रहे हैं आप, इसको हमें हटा लेना है। तो मैं इसको हटा लेता हूँ मैं। तो ये देखिए, हमने ये जो इसमें स्क्रू लगे थे वो निकाल लिए। और ये हमें सबसे पहले E0 आता है तो हमें ये जो सेंसर दिख रहा है हमें इसको टेस्ट करना होगा। E0 error की समस्या अपने इस सेंसर से भी आती है। तो दोस्तों, आप जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे आप चेक कीजिए पूरा, आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सोल्व हो जाएगी। इसे टेस्ट करने के लिए हमें मल्टीमीटर को रेजिस्टेंस मोड पे लेके इसकी रेजिस्टेंस चेक करनी है। ये देखिए, इसमें 82 किलो ओम्स हमारी रेजिस्टेंस इसमें शो हो रही है, जो हमारी ठीक है। अगर इसकी 90 और 80 के बीच में अपनी रेजिस्टेंस वैल्यू रहती है, 100 तक भी रहती है, तो अपना ये सेंसर ठीक माना जाता है। अगर इससे 100 से ऊपर जाती है इसकी रेजिस्टेंस वैल्यू तो अपना सेंसर में प्रॉब्लम है, तो अपना सेंसर ठीक है। अब आगे हम देखेंगे कि E0 error की प्रॉब्लम कहाँ से आती है। दोस्तों, जैसे मैं बता रहा हूँ आप उसी तरह चेक कीजिए बाय स्टेप बाय स्टेप, तो आपकी प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व होगी। तो अब हमने ये पीसीबी को जो निकाल लेंगे बाहर। बाहर निकालने के बाद जो अपनी E0 error की जो प्रॉब्लम अधिकतर आती है वो मैं आपको दिखाता हूँ। एक तो सेंसर रहता है, दूसरा हमारा आता है ये रेजिस्टेंस। यहाँ दो रेजिस्टेंस लगे 820 किलो ओम के। अगर ये ख़राब हो जाते हैं तो भी हमारी E0 की प्रॉब्लम इंडक्शन में आएगी, चाहे ये Prestige company का इंडक्शन हो चाहे कोई दूसरी कंपनी का इंडक्शन हो, हमारी प्रॉब्लम E0 की इसी तरह आती है। आप अगर ये एक वीडियो देख लोगे ये तो आप किसी भी इंडक्शन से E0 की एरर को हटा सकते हैं अपने घर पर ही खुद से। तो हम इसे रेजिस्टेंस को चेक करेंगे, इनकी वैल्यू क्या आ रही है। जैसे हम इसको लगा रहे हैं तो इसमें वैल्यू कम ज़्यादा हो रही है, और इसकी देखते हैं हम तो इसमें अपने 810, तो ये अपना ये रेजिस्टेंस एक ठीक है, एक में हमें डाउट लग रहा है। तो दोस्तों, ये डाउट लगता है कभी भी तो आप रेजिस्टेंस को बाहर निकाल कर टेस्ट करें, क्योंकि पीसीबी में लगे हुए में सही रीडिंग हमें नहीं मिल पाती है।
तो हम इसे बाहर निकाल के एक साइड से निकाल लेंगे और फिर टेस्ट करेंगे कि ये हमारा रेजिस्टेंस ठीक है या नहीं। अभी हमें डाउट लग रहा है क्योंकि इसमें वैल्यू कम ज़्यादा हो रही है बहुत, तो हम इसे टेस्ट करेंगे बाहर एक साइड से निकाल के। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और घंटी वाले आइकन को भी दबा लें। तो इसको हम थोड़ा इससे निकाल देते हैं। पंप है ये, इससे डिसोल्डर की जाती है अच्छे से। अपना कोई भी अपना सोल्डर हटाना रहता है तो इससे निकालेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। तो ये हमारा निकाल लेते हैं एक साइड से, ये निकल चुका है। ये दोस्तों रेजिस्टेंस इसके नीचे भी लिखा है 820 किलो ओम, और ये अधिकतर सभी इंडक्शन में E0 को एरर आता है, वहाँ पे ये 820 किलो ओम के रेजिस्टेंस ही लगे रहते हैं। तो अब हम इसमें टेस्ट करेंगे तो देखिए ये रेजिस्टेंस भी अपना ठीक है, लगे मैं अपनी कुछ और वैल्यू बता रहा था लेकिन अभी अपना सही वैल्यू बता रहा है। तो ये रेजिस्टेंस भी ठीक है हमारा। और आप देखिए इसमें यहाँ उसकी वैल्यू भी लिखी रहती है कि कितनी वैल्यू का रेजिस्टेंस है ये। तो अब हम इसे लगा देंगे क्योंकि हमारी प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं है, हमारी प्रॉब्लम कहीं आगे है। तो हम इसका सर्किट देख के समझेंगे और इसे सप्लाई में लगा के चेक करेंगे कि हमारा जो वोल्टेज आने चाहिए, इसके आगे हमें वोल्टेज एक रेजिस्टेंस पे हमें 9 वोल्ट मिलने चाहिए और एक पे 13 वोल्ट। तो हम अब इसे अच्छे से सोल्डरिंग कर लेते हैं, उसके बाद हम इसे वोल्टेज टेस्ट करेंगे, जो हमें ज़रूरत है वो वोल्टेज हमें मिल रहा है या नहीं। अगर नहीं मिल रहा है तो क्यों नहीं मिल रहे हैं वो हम देखेंगे, अगर मिल रहे हैं तो फिर हमारा एरर क्यों आ रहा है, वो सब हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो हम इसको अब सप्लाई में लगा के टेस्ट करेंगे पहले कि हमें जो रिक्वायरमेंट है हमें वोल्टेज की वो हमें मिल रही है नहीं। तो इसको हम चलिए रखते हैं, इसको लगाते हैं सप्लाई में, फिर हम इसमें वोल्टेज टेस्ट करेंगे। तो इसको मैंने सप्लाई में लगा दिया है। अब इसको मल्टीमीटर की सहायता से हम इसमें टेस्ट करेंगे। तो मल्टीमीटर को मैं ले लेता हूँ वोल्ट पे, डीसी वोल्ट पे, और फिर हम देखते हैं। इसको मल्टीमीटर की एक पिन को ये माइनस में लगा लेंगे, जो ब्रिज का माइनस रहता है उस पर। और यहाँ पे देखिए आपको रेजिस्टेंस लगे 820 किलो ओम के, हमें इनपुट पे 320 वोल्टेज मिल रहे हैं। और आउटपुट पे भी हम देखेंगे, आउटपुट पे हमें एक रेजिस्टेंस पे हमें 13 वोल्ट मिलने चाहिए और एक पे 9 वोल्ट मिलने चाहिए। ये देखिए इसमें 320 के आसपास मिल रहा है और इसके आउटपुट में दो सौ संतानवे वोल्टेज मिल रहा है। दोस्तों यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हमें वोल्टेज मिल रहा है। और दोस्तों और दूसरे रेजिस्टेंस पे हम चेक करेंगे तो ये तो अभी इस पर दो सौ संतानवे मिल रहा है, दूसरे पे हमें 9 वोल्ट मिल रहा है, जो ये ठीक है। लेकिन हमारे एक रेजिस्टेंस पे इस पर 13 वोल्टेज मिलने चाहिए थे, लेकिन हमें दो सौ संतानवे वोल्टेज मिल रहे हैं। तो इसके अब हम आगे के ट्रैक पे चलेंगे। यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगा है, इस पे देखेंगे हम, इसके आउटपुट में हमें कोई भी वोल्टेज नहीं मिल रहा है और इसके इनपुट में हमें मिल रहे हैं, इसके दूसरे रेजिस्टेंस में ठीक मिल रहे हैं और ये 9 वोल्ट सही साट है और इस पे आउटपुट पे हमें वोल्टेज नहीं मिल रहे हैं, जबकि हमें यहाँ पे भी 9 वोल्ट चाहिए थे, लेकिन वो 9 वोल्ट हमें नहीं मिल रहे हैं, यहाँ पे हमें 0 वोल्ट मिल रहे हैं। तो आप ये थोड़ा सर्किट चेक कीजिए, जैसे हमें दोनों रेजिस्टेंस जा रहे हैं, फिर यहाँ पे एक हमारा रेजिस्टेंस लगा है, फिर सर्किट जाता है अपने माइक्रो कंट्रोलर आईसी में, और माइक्रो कंट्रोलर आईसी में दोनों रेजिस्टेंस का जो लगा है 15 और 16 नंबर पिन पे ये जा रहा है ट्रैक, जैसे आप देख पा रहे होंगे, एक 15 पे जा रहा है, एक 16 पे जा रहा है। तो दोस्तों माइक्रो कंट्रोलर में ये वोल्टेज जाते हैं तो हमारा इंडक्शन के लिए पल्स निकलती है, तो वो पल्स नहीं मिल पा रही है, इसलिए हमारा E0 error आ रहा है। दोस्तों यहाँ पे एक रेजिस्टेंस देखिए लगा है, ये 33 किलो ओम का रेजिस्टेंस है और एक हमारा जंपर लगा है। तो ये 33 किलो ओम का रेजिस्टेंस देखिए यहाँ से एक साइड से टूट चुका है ये, इसी वजह से हमारी ये प्रॉब्लम आ रही है। जैसे देख पा रहे होंगे इनपुट में तो हमारा लगा है, लेकिन आउटपुट का जो एक किनारे बिल्कुल पास से ये किसी वजह से टूट चुका है, इस वजह से ऐसे ही हमारी एरर आ रहा है। और इधर एक जंपर लगा है तो हमें यहाँ पे तो 9 वोल्ट आउटपुट में मिल रहे हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमारी प्रॉब्लम है सिर्फ इस रेजिस्टेंस की वजह से हमें जहाँ पे हमें 13 वोल्ट मिलने चाहिए थे वहाँ पे हमें दो सौ संतानवे वोल्टेज मिल रहे हैं, क्योंकि हमारा सर्किट पूरा तैयार नहीं हो पा रहा है, इसलिए हमें वोल्टेज ज़्यादा मिल रहे हैं और जहाँ हमें वोल्टेज मिलना चाहिए थे वहाँ पे वोल्टेज नहीं मिल रहे हैं। तो हम इसमें अपना एक रेजिस्टेंस लगाएंगे ये 33 किलो ओम का, फिर हम इसे टेस्ट करेंगे। तो मैं दूसरे इंडक्शन के पीसीबी से रेजिस्टेंस निकाल लूँगा और यहाँ पे हम इसमें रेजिस्टेंस लगा देंगे। फिर हम इसे टेस्ट करेंगे कि हमारी जो प्रॉब्लम आ रही है और जो हमें वोल्टेज चाहिए वो मिल रहा है या नहीं। तो ठीक है दोस्तों, अब मैं एक इंडक्शन की पीसीबी से ये रेजिस्टेंस निकाल लेता हूँ 33 किलो ओम का। और आप ये देखिए ये मैंने निकाल लिया है और अब हम इसे आपको टेस्ट करके दिखाएंगे। और दोस्तों जब भी आप ऐसे कोई भी पार्ट्स चेक कर लगाए नया तो उसे टेस्ट ज़रूर करें। तो हम जैसे टेस्ट कर पा रहे हैं, एक मिनट, ये देखिए बत्तीस पॉइंट तिरानवे इसमें रेजिस्टेंस वैल्यू आ रही है, अपना 33 किलो ओम का रेजिस्टेंस है, तो ये हमारा रेजिस्टेंस एकदम ओके है। कुछ मिली ओम में अपनी रीडिंग कम आ रही है, वो अपना रेजिस्टेंस में पूरी माइनस प्लस पाँच दस परसेंट रहता है। तो ये हमारा रेजिस्टेंस ठीक है। अब हम उस पुराने रेजिस्टेंस की जगह इस रेजिस्टेंस को हम लगा देंगे। तो इसको थोड़ा हम एडजस्ट कर लेते हैं। करने के बाद इसे हम अच्छे से लगा के इसमें सोल्डरिंग कर देंगे।
तो दोस्तों हम इसमें सोल्डरिंग करते हैं, जब तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे जो भी आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी करें और कमेंट भी करें। आपको कोई दिक्कत रहे, कुछ अगर समझ में नहीं आए तो मैं आपको बराबर रिप्लाई दूंगा, आपको बताऊंगा मैं। और दोस्तों अगर आपके Prestige company के इंडक्शन में E1 का या E2 का एरर आता है तो मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये हमने लगा दिया है रेजिस्टेंस। अब हम इसमें वोल्टेज टेस्ट करेंगे फिर से, जो हमें वोल्टेज की रिक्वायरमेंट थी वो वोल्टेज हमें मिलते हैं या नहीं। तो जैसे हमने ये माइनस ले लिया है और अब हम देखेंगे यहाँ पे इनपुट में तो हमें ये देखिए 333 वोल्टेज मिल रहे हैं, आउटपुट में हमें ये देखिए तेरह वोल्ट अवेल तेरह वोल्ट है यहाँ पे आ चुके हैं। इधर 9 वोल्ट भी हमारे मिल ही रहे थे पहले से ही। तो अब हमें रेजिस्टेंस की साइड पे 13 वोल्ट और आउट्स के आउट में 9 वोल्ट और दूसरे वाले में जंपर लगा इसमें 9 वोल्ट, तो हमारे 9 9 वोल्ट हो गए दोस्तों। तो हमारी जो प्रॉब्लम यहाँ पे दो सौ संतानवे वोल्टेज आ, आ रहे थे, वहाँ पे हमारे 9 वोल्ट आ चुके हैं। तो जो हमारी प्रॉब्लम है वो लगभग 99% सोल्व हो गई है। अब हम इसे टेस्ट कर लेते हैं। वैसे प्रॉब्लम जो थी इसी रेजिस्टेंस से थी, लेकिन फिर भी हम आपको टेस्ट करके दिखाएंगे कि जो हमारी प्रॉब्लम थी E0 की वो सोल्व हुई या नहीं। दोस्तों अगर आपके पास भी कभी इसी तरह का कोई एरर आए तो जैसे मैंने आपको बताया स्टेप बाय स्टेप आप चेक कीजिए। पहले ये हमारा जो सेंसर रहता है कॉइल का, इसको टेस्ट कीजिए, फिर दो रेजिस्टेंस रहते हैं वो टेस्ट कीजिए। अधिकतर हमारी प्रॉब्लम रेजिस्टेंस से ही आती है दोस्तों, जो 820 किलो का रेजिस्टेंस रहते हैं उसी से ये प्रॉब्लम आती है। तो आप उनको टेस्ट कीजिए जैसे मैंने बताया, जे जे स्टेप बाय स्टेप चेक करते जाइए, आपकी प्रॉब्लम समझ आ जाएगी। जहाँ पे डाउट लगे आपको उस पार्ट को आप चेंज कर दीजिए, आपकी प्रॉब्लम 100% सॉल्व हो जाएगी। तो अब हम इसे चला के देखते हैं। जो हमारा E0 error आ रहा था वो हमारा बर्तन गर्म नहीं हो रहे थे, वो ठीक हुई या नहीं वो प्रॉब्लम, वो टेस्ट करते हैं अब। तो मैंने इसको लगा दिया है सीरीज बोर्ड में अभी, और अब हम इसे ऑन करते हैं। अभी E0 error दिखा रहा, अभी हम इस पर बर्तन रखते हैं तो देखिए 1400 वोल्ट इसमें लिखा गया। तो हमारी जो प्रॉब्लम थी वो सोल्व हो गई है और सीरीज बल्ब भी ग्लो कर रहा था। तो अब मैं इसे डायरेक्ट लगाता हूँ और फिर से हम चेक करेंगे इसको रख के जो हमारी प्रॉब्लम है वो प्रॉपर ठीक हुई या नहीं। तो ये मैंने इसको रखा तो ये देखिए हमारा E0 error हट गया है और ये देखिए गर्म भी होने लगा, इससे धुआं निकलने लगा है। अब इसको मैं फिर से रखूँगा, देख पा रहे होंगे जैसे आप, इससे धुआं निकलने लगेगा, ये हमारा हीट होने लगा है।
जो हमारी प्रॉब्लम थी E0 की वो हमारी ठीक हो चुकी है दोस्तों। दोस्तों और अगर आपके Prestige इंडक्शन में E1 या E2 से रिलेटेड कोई भी फॉल्ट आता है तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर देख सकते हैं और आपके इंडक्शन को ठीक कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट भी करें दोस्तों।